कोरोना वायरस लॉकडाउन की वजह से टीवी सीरियल्स और फिल्मों की शूटिंग बंद है। कोई भी नई फिल्म या टीवी सीरियल शूट नहीं किया जा रहा। व्यूअर्स के लिए टीवी सीरियल्स अपने पुराने एपिसोड्स टेलीकास्ट कर रहे हैं। टीवी के सबसे चहेते और famous comedy show the Kapil Sharma show में भी पुराने एपिसोड्स ही दिखाए जा रहे हैं। शूटिंग बंद होने और फिल्म रिलीज ना होने की वजह से अभी नए एपिसोड्स शूट नहीं हो रहे। हालांकि लॉकडाउन होने के बाद भी लोगों को नए एपिसोड्स देखने को मिल सकते हैं। बताया जा रहा है कि लॉकडाउन के बीच भी Kapil Sharma के नए एपिसोड्स टीवी पर आ सकते हैं। माना जा रहा है कि Kapil Sharma भी विदेशी शोज की तरह घर से ही अपने शो की शूटिंग कर सकते हैं। इस शो की खास बात यह होगी कि इसमें ना ही कोई ऑडियंस होगी और ना ही कोई सेलेब इसमें हिस्सा लेगा। बताया जा रहा है कि Kapil Sharma Show की टीम बिना ऑडियंस के शूट करेगी, जिसे जल्द ही टीवी पर भी दिखाया जा सकता है। गौरतलब है कि international shows popular comedian Jimmy Kimmel और जिमी फैलन भी बिना ऑडियंस के ही अपने कॉमेडी शो शूट कर रहे हैं। हालांकि अभी तक Kapil Sharma और उनकी टीम की ओर से इस संदर्भ में कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की है। अभी Kapil Sharma घर पर ही हैं और हाल ही में उन्होंने बेटी की क्यूट तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर शेयर की हैं। फिलहाल Kapil Sharma के पुराने शोज टेलीकास्ट किए जा रहे हैं, जिस वजह से लोगों को Kapil Sharma और उनके दोस्त सुनील ग्रोवर भी एक साथ स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। अब देखना है कि क्या Kapil Sharma भी विदेशी कॉमेडियंस की तरह घर से ही शो शूट करते हैं या फिर कुछ दिनों तक लोगों को पुराने एपिसोड्स ही देखने होंगे।